Welcome friends, Jai Bharat, Jai Hindustan. Friends, this is video 2 Mohammad Ghori. In the video first we discussed about the background of Mohammad Ghori invasion. Mohammad Ghori के आक्रमण की जो पृष्ठभूमि थी उस पर हमने डिस्कशन किया था पिछले वीडियो में। And today we are going to discuss about the Indian expeditions. ठीक है ना, उस समय हमने आक्रमण की पृष्ठभूमि को समझा था और अब हम सारे एक्सपीडिशंस यानी अभियानों को, यानी कि Mohammad Ghori के आक्रमणों को देखेंगे। हम अर्ली मेडिएवल फेज के अंतिम पड़ाव में हैं। ठीक है, मैंने आपको बताया था कि पहला मुस्लिम इन्वेजन जो होता है अरबों का होता है 712 एडी में। ठीक है, उसके बाद दूसरा इन्वेजन तुर्कों का होगा और इन तुर्कों में दो इन्वेजन होते हैं, जिसमें पहला होता है Mahmud Ghaznavi का, ठीक है, जो 1000 से लेकर 1027 एडी तक भारत पर 17 आक्रमण करता है, लेकिन उसका मकसद भारत में सत्ता की स्थापना नहीं है, मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना नहीं है। लेकिन जब दूसरा Turk invasion होता है वो होता है Mohammad Ghori का, और उसका उद्देश्य क्या है? भारत में सत्ता की स्थापना। ठीक है, ये हमने आपको बताया था। और ये जो अभियान चलाएगा Mohammad Ghori, इसका अभियान जो होगा 1175 से लेकर 1206 एडी तक। ये सब जो घटनाएं चल रही हैं ये अर्ली मेडिएवल फेज की हैं, यानी कि अर्ली मेडिएवल फेज का मतलब ये है 647 एडी जो हर्षवर्धन के शासनकाल का अंत है, वहां से लेकर 12th century AD तक का जो समय है वो अर्ली मेडिएवल फेज यानी पूर्व मध्यकाल का समय है। और हम पूर्व मध्यकाल के अंतिम पड़ाव पे हैं। और इसके बाद Mohammad Ghori को देखने के बाद अगर हम देखें तो Mohammad Ghori के बाद दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो जाएगी और वहां से आप जो मुख्य मध्यकाल है वहां आप प्रवेश कर जाएंगे। और यहीं पे आप देखेंगे 12वीं शताब्दी के बाद का जो समय होगा वो समय मध्यकाल का हो जाएगा, यानी पूर्व मध्यकाल 1200 एडी खत्म होते होते पूर्व मध्यकाल की समाप्ति हो जाएगी। ठीक है, हम यहाँ पर पिछले वीडियो में हमने देखा था Mohammad Ghori के आक्रमण की पृष्ठभूमि को समझा था, और आज हम एक्सपीडिशंस यानी अभियानों को देखेंगे, भारत में जो आक्रमण हुए उसको समझेंगे। पिछले वीडियो में हमने जो जाना था Mohammad Ghori के बारे में, तो Mohammad Ghori के कई नाम हैं, उसको भी आपको जानना चाहिए। ठीक है, Mohammad Ghori जो था वो संसबनी वंश का था, संसबनी वंश जो कि देखिए, और संसबनी वंश कहां पे शासन करता था, ठीक है, वो ये देखिए यहां पर देखिए, ये गजनी था जहां से मोहम्मद Ghaznavi आया था। और गजनी और हेरात, ये हेरात हो गया, और इसी बीच में ये गोर है, मैं यहां पे लिख भी देता हूं, ये गोर पड़ेगा, या फिर मैं यहां दूसरा मार्क कर देता हूं। देखिए ये जो है ये गोर है, ये गोर है, ठीक है। अफगानिस्तान, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, सबको समझे रहिए, ईरान, उसके बाद हमने ये इराक बनाया है, ये सीरिया है, ऊपर तुर्की है, और ये अरबियन पेनिसुला है, और इसके बीच में ही फारस की खाड़ी होगी। इसको मैं समझाऊंगा, बहुत सारी चीजों को समझना है, कॉन्सेप्ट जरूरी है। तो देखिए ये है गजनी और ये है हेरात, इन्हीं के बीच में ये पड़ता था गोर, ठीक है। यही का शासक था कौन? Mohammad Ghori, ठीक है। ये Mohammad Ghori जिसका संबंध संसवनी वंश से था, संसबनी वंश, संसबनी डायनेस्टी आप लिख भी सकते हैं। हालांकि कई जगह पे आपको गोर वंश भी लिखेगा। ये जो था ये संसबनी वंश या संसबनी डायनेस्टी का था ये, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं। ये गोर यहां पे है, और गोर के बारे में अभी मैं बताऊंगा आपको। पहले Mohammad Ghori के बारे में मैं बता दूं, यही गोर से इसका संबंध है, ठीक है। हालांकि शासक ये गजनी का बनेगा, कैसे बनेगा अभी बताऊंगा। गजनी क्या होगा, गोर साम्राज्य के अंतर्गत ही आ जाएगा। देखिए Mohammad Ghori के कई नाम थे, ठीक है। अगर हम कहें Mohammad Ghori, क्योंकि गोर वंश से यहां से संबंध है, ठीक है, तो Mohammad Ghori हो गया। इसका दूसरा नाम अगर आ जाए तो दूसरा नाम आप कह सकते हैं शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी, ठीक है, या तीसरा नाम मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी, या चौथा नाम मुइजुद्दीन मोहम्मद बिन साम, ठीक है। Mohammad Ghori, Shihabuddin Mohammad Ghori, मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी, ठीक है, या आप कह सकते हैं मुइजुद्दीन मोहम्मद बिन साम। ये सब मैं पिछले वीडियो में लिखवा चुका हूं। वंश कौन सा है? संसबनी वंश है। कई जगह पे आपको गोर वंश भी आएगा, लेकिन ओरिजिनली जो है शुरुआती दौर में गोर में संसबनी वंश था, कहीं ना कहीं Mahmud Ghaznavi का संबंध जो था वो इससे था। बाद में वंश बदल सकता है, एक नए वंश की शुरुआत हो सकती है, लेकिन ओरिजिनली अगर देखा जाए तो संसबनी वंश से था, ठीक है। तो ये देखिए यहां पर गोर है बीच में, ये गजनी है अफगानिस्तान में, और इधर हेरात है, इन दोनों के बीच में ही गजनी पड़ता है, ठीक है। अब यहां पर देखिए ये था क्या कि इन the 10th century, 10वीं शताब्दी में, हाँ, ये एक इंडिपेंडेंट प्रिंसिपलिटी था। कौन? ये जो गोर है यहां पर, ये इंडिपेंडेंट प्रिंसिपलिटी था अफगानिस्तान में, गजनी और हेरात के बीच में, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे 1000 एडी के आसपास, ठीक है, 10th century में ये एक इंडिपेंडेंट प्रिंसिपलिटी है, स्वतंत्र एक प्रदेश है, स्वतंत्र एक राज्य है। लेकिन आप जानते हैं कि 1000 एडी में जब Mahmud Ghaznavi इधर से, इस गजनी से भारत की तरफ आक्रमण कर रहा था, ठीक है, ये हिंदू शाही वंश पे पहला आक्रमण उसने किया था, तो यहां से जब ये आक्रमण होगा भारत में Mahmud Ghaznavi का, उसी समय वो गोर पे भी आक्रमण कर रहा था और कहते हैं कि अराउंड 1000 एडी इसने गोर को कंट्रोल कर लिया था, ठीक है। तो महमूद गजनवी के समय आप इस चीज को समझिएगा, मैंने पहले भी बताया था कि महमूद गजनवी के समय ये जो गोर है, ये गोर, इस पर गजनी का कंट्रोल है, ठीक है, गजनी का कंट्रोल है इस गोर पे, ठीक है। लेकिन आप समझिए कि जब 1030 एडी यानी कि 1030 एडी में Mahmud Ghaznavi की गजनी में ही मौत हो जाती है, उसके बाद स्थितियां उलट जाएंगी और धीरे धीरे गजनी पे गोर का कंट्रोल हो जाएगा। यानी समझिएगा, मोहम्मद गजनवी के समय गोर गजनी का एक साम्राज्य, गोर गजनी साम्राज्य का हिस्सा है, लेकिन मोहम्मद गजनवी के डेथ के बाद जो गोर है, अब गोर एक बड़ा साम्राज्य बन जाएगा और गजनी इसके अधीन आ जाएगा। सबसे बड़ी बात समझ रहे हैं, तो ये समझने वाली बात है। यहीं पे देखेंगे कि Mohammad Ghori जो है, इसका शासनकाल जो है 1173 टू 1206 एडी तक है। पिछले वीडियो में मैंने बताया था, जिसमें इसको आप दो पार्ट में देखेंगे, ठीक है। इसका शासनकाल दो पार्ट में है, 1173 से 1202 या 1203 एडी तक, ठीक है, क्योंकि 1202 तक इसका भाई जिंदा है गियासुद्दीन मोहम्मद गोरी, उसी ने इसे गजनी का बाद में राज्यपाल बनाएगा, ठीक है। तो 1173 में गजनी का राज्यपाल बनाया जाता है Mohammad Ghori को, यानी शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी को गजनी का राज्यपाल बनाया जाता है उसके भाई गियासुद्दीन मोहम्मद गोरी के द्वारा, ठीक है। और खुद गोरी जो गियासुद्दीन मोहम्मद गोरी जो है, इसका भाई मोहम्मद गोरी का, वो यहां पे गोर पे रहेगा, ठीक है।
तो पहले तो ये भाई के साथ मिलकर 1173 टू 1202 या 1203 एडी तक शासन करता है। उसके बाद गियासुद्दीन मोहम्मद गोरी जो इसका बड़ा भाई है उसकी मौत हो जाएगी, तो फिर इंडिपेंडेंट ही इसका शासन हो जाएगा, ठीक है। तो वो आपको 1202 टू 1206 तक एडी तक इसका शासन रहेगा इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो इसका शासनकाल 1173 टू 1206 एडी तक है, ठीक है। यहां तक आपने समझा। अब देखिए समझिएगा, मैंने ये बताया कि Mahmud Ghaznavi के डेथ के बाद क्या होता है, गजनी साम्राज्य जो है, गजनी का जो कंट्रोल था महमूद गजनवी के समय गोर पर, लेकिन महमूद गजनवी के डेथ के बाद स्थितियां बदलेंगी और गोर जो है, गोर का कंट्रोल हो जाएगा गजनी पे। पहले गजनी कंट्रोल कर रहा है गोर को, लेकिन अब गोर कंट्रोल करेगा गजनी को, ठीक है। ये सबसे बड़ी बात है। यहां पर क्या होगा कि समझिए कि ये गोरी साम्राज्य का उदय कैसे होता है, शुरुआती दौर में मैं बता रहा हूं। देखिए हुआ क्या कि अगर देखें तो सबसे पहले अगर देखें तो 1034 से लेकर 1194 एडी तक, ठीक है, 1034 एडी से लेकर 1194 एडी तक एक साम्राज्य था तुर्को पर्शियन सुन्नी मुसलमानों का, जिसको सेलजुक एम्पायर कहा जाता था, ठीक है, सेलजुक एम्पायर कहा जाता था। और ये सेलजुक एम्पायर जो है, ये सेलजुक एम्पायर मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, ये तुर्को पर्शियन एम्पायर था, साम्राज्य था बहुत बड़ा, ठीक है। और ये जो था इसका अगर समझिए तो इसका जो एक्सपेंशन था ये तुर्की है, देखिए जो ग्रीन से मैंने बनाया हुआ है ये तुर्की है, समझ लीजिए ये तुर्की है, ठीक है, तुर्की है। तो इस तुर्की में अगर आप देखेंगे तो इस तुर्की में यहां देखिए अनातोलिया है, ठीक है, अनातोलिया है तुर्की के मध्य में। उसके बाद इधर से ये वेस्ट में है, वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है इस सेलजुक एम्पायर का। उसके बाद अगर आप इधर आते हैं ईस्ट में, तो ईस्ट में हिंदू कुश हो जाता है, ठीक है। अगर नॉर्थ में आते हैं तो सेंट्रल एशिया, देखिए ईरान और अफगानिस्तान के ऊपर मध्य एशिया है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, इधर तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान और फिर तुर्कमेनिस्तान, ये पूरा सेंट्रल एशिया है। तो नॉर्थ में इसका सेंट्रल एशिया इसका है एक्सपेंशन, और साउथ में देखें तो ये जो ये देखिए अरबियन पेनिसुला, ये है अरबियन पेनिसुला, और यहां पे देखिए फारस की खाड़ी या पर्शियन गल्फ, ये जो है इसका साउदर्न मोस्ट एक्सपेंशन है। यानी देखिए अगर हम देखें तो ये पूरा जो सेलजुक एम्पायर है, देखिए कितना बड़ा साम्राज्य है, ठीक है ना। ये पूरा देखिए बहुत बड़ा साम्राज्य, ये बहुत बड़ा साम्राज्य निकल के आता है। ये कितना बड़ा क्षेत्र है देख रहे हैं, ये इतना बड़ा क्षेत्र है। लेकिन होता क्या है कि in the middle of the 12th century AD, in the middle of the 12th century क्या होता है कि ये सेल्जुक एम्पायर वीक हो जाता है। क्यों? क्योंकि तुर्की कबीलों का एक ग्रुप जो है इसको तहस नहस कर देता है इस पूरे एम्पायर को। और उसके बाद इसके पतन के बाद दो महत्वपूर्ण साम्राज्य उभर कर आएंगे। एक होता है ख्वारिज्म साम्राज्य जिसका बेस ईरान है, यही ईरान देखिए ये ईरान वाला पार्ट है, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये ईरान, इसका बेस ईरान है, ठीक है। ख्वारिज्म साम्राज्य बहुत ही बड़ा साम्राज्य है। और दूसरा गोरी साम्राज्य जो कि गोर साम्राज्य या गोरी साम्राज्य जो कि यहां पे है अफगानिस्तान में, ठीक है। तो ये दो साम्राज्य निकल के आएगा। अब देखिएगा यहां पे समझिएगा, मैंने पिछली बार बताया भी था कि ईरान का जो ईस्टर्न ईरान है और खासकर ये नॉर्थ वाला, ऊपर वाला नॉर्थ ईस्ट ईरान वाला ये जो पार्ट है, ठीक है ना, इसको कहा जाता था खुरासन। हालांकि आप मैप में देखेंगे तो खुरासन का मेन तो खुरासन ही है, लेकिन खुरासन धीरे धीरे बड़ा भी हो जाएगा, अफगानिस्तान का पार्ट भी आ जाएगा इसमें, ऊपर साउदर्न सेंट्रल एशिया का भी पार्ट आ जाएगा, तो बहुत बड़ा पार्ट आ जाएगा। देखिए ये बॉर्डर पे पूरा है और ये नीचे का भी कुछ पार्ट आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए ये खुरासन जो है मेन तो ये है खुरासन, लेकिन ये बहुत बड़ा हिस्सा है। धीरे धीरे आप देखेंगे कि फैलेगा। ये खुरासन है, देखिए ईरान का ये खुरासन, ईस्टर्न ईरान। अगर नीचे वाला होता तो सिस्तान होता, सिस्तान भी ईस्टर्न ईरान में, लेकिन नीचे वाला पार्ट। तो ये देखिएगा खुरासन धीरे धीरे बड़ा होगा, सेंट्रल एशिया के भी कुछ कुछ पार्ट देखेंगे मैप में तो दिखाई देगा आपको, ठीक है। ये सब खुरासन है। तो खुरासन जो है इसको लेकर गोरी साम्राज्य और ख्वारिज्म साम्राज्य दोनों के बीच डिस्प्यूट है, विवाद है, दोनों जीतना चाहते हैं इस खुरासन को। लेकिन इस संघर्ष में क्या होता है कि ख्वारिज्म साम्राज्य जो है, ठीक है, वो खुरासन को जीत लेता है। और जब खुरासन को ये जीत लेता है तो देखिए अब खुरासन को जीतने के बाद इसकी स्थिति और मजबूत हो जाती है, ठीक है, और मजबूत हो जाती है। तो फिर गोरी साम्राज्य के लिए इधर आक्रमण करने की बजाय इधर आक्रमण करना इसके लिए एक विकल्प बचता है, ठीक है, भारत की तरफ। इसलिए ये भारत की तरफ आएंगे। ये मैंने आपको पृष्ठभूमि बताई थी।
तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि खुरासन जीतने के बाद जब ख्वारिज्म साम्राज्य खुरासन जीत लेता है तो गोरी साम्राज्य के लिए इधर एक्सपेंशन करना मुश्किल हो जाएगा। इनके पास विकल्प यही बचेगा कि ये भारत की तरफ बढ़े। देखिए ये वही ख्वारिज्म साम्राज्य है। सबसे पहले यहाँ पर सेलजुक है, इसको ख्वारिज्म रिप्लेस करता है और ख्वारिज्म को रिप्लेस करेगा आगे हम पढ़ेंगे चंगेज खान, ठीक है, मंगोल शासक है, ठीक है, इसको तहस नहस कर देगा, बाद में हम देखेंगे, ठीक है। तो अब देखिए हमने यहां तक समझ लिया। अब यहां देखिए गोरी साम्राज्य के जो यहां पे उदय होता है तो इसका गजनी के साथ संघर्ष चलता रहेगा। आगे एक शासक आएगा, मैंने पहले भी बताया था, अलाउद्दीन हसन, जिसके समय में गोर वंश बहुत ज्यादा तरक्की करेगा, बहुत ज्यादा पावरफुल हो जाएगा, ठीक है, ये गोरी साम्राज्य जो है। और ये व्यक्ति जो है यहाँ अलाउद्दीन हसन या सुल्तान अलाउद्दीन भी कहा गया, ये पूरे गजनी को तहस नहस कर देगा इस संघर्ष के दौरान, ठीक है ना। और इसलिए इसको विश्वदाहक या वर्ल्ड बर्नर भी कहा गया, यानी कि दुनिया को जलाने वाला, विश्वदाहक, वर्ल्ड बर्नर अलाउद्दीन, इसको वर्ल्ड बर्नर हिंदी में कहा गया विश्वदाहक या जहां सोज की उपाधि इसकी थी, मैंने पिछले वीडियो में लिखवा दिया था। अलाउद्दीन हसन या सुल्तान अलाउद्दीन जिसने उपाधि ली थी जहां सोज की, और जहां सोज का मतलब क्या होता है, विश्वदाहक या वर्ल्ड बर्नर, यानी दुनिया को जलाने वाला, ये इसकी उपाधि थी। और ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, जहां सोज की उपाधि किसकी थी, तो ये मैंने पिछले वीडियो में लिखवा दिया था। तो अब क्या होगा, उससे अलाउद्दीन हसन के समय या सुल्तान अलाउद्दीन के समय या जहां सोज कहिए उसके समय गजनी जो है, गोर साम्राज्य जो है वो बड़ी तरक्की करता है, पावरफुल होता है, ठीक है। गजनी को ये तहस नहस करता है और धीरे धीरे गजनी जो है ये गोर वंश के कंट्रोल में आ जाएगा। ये मैंने बता दिया आपको कि पहले गोर गजनी के कंट्रोल में था Mahmud Ghaznavi के समय, लेकिन धीरे धीरे Mahmud Ghaznavi की डेथ होती है 1030 एडी में, 1030 एडी में, 1030 एडी में, और फिर गोर का कंट्रोल गजनी पे हो जाएगा। हाँ, आगे मैंने बताया कि सुल्तान अलाउद्दीन या जहां सोज जिसको कहा जाता था, उसके समय गोर साम्राज्य की शक्ति बढ़ेगी, पावर बढ़ेगी, ठीक है। और उसके बाद आगे जो सत्ता आएगी वो सत्ता आएगी गोर साम्राज्य की Mohammad Ghori के भाई गियासुद्दीन Mohammad Ghori के पास। ठीक है, गियासुद्दीन Mohammad Ghori, ये जो Mohammad Ghori जो भारत आता है इसका नाम था शिहाबुद्दीन Mohammad Ghori, मैंने बताया था, या मोइजुद्दीन Mohammad Ghori या मोइजुद्दीन मोहम्मद बिन साम, ठीक है ना, ये सब इसके नाम थे, पिछले वीडियो में लिखवाया था। तो इसका जो भाई है, बड़ा भाई गियासुद्दीन Mohammad Ghori, वो Mohammad Ghori को 1173 में इसी गजनी का गवर्नर अपॉइंट कर देगा। ये जो गजनी यहां पर है, ठीक है, इस गजनी का गवर्नर अपॉइंट कर देगा, इस गजनी का गवर्नर अपॉइंट कर देगा और फिर यहीं से सत्ता की शुरुआत हो जाएगी और इसके शासन की शुरुआत हो जाएगी, जो कि 1173 से लेकर पहले गजनी से ये शासन करेगा। गजनी जो कि गौर साम्राज्य के या गोरी साम्राज्य के अंतर्गत ही आता है और 1206 तक इसकी सत्ता चलेगी, शुरुआती दौर में भाई के साथ और फिर 1202 या 3 में एडी में, ये अलग अलग समय आता है, समय पे उतना जाना नहीं है, इसके भाई की मृत्यु हो जाएगी तो इसका इंडिपेंडेंट जो है ये रूल करेगा। ठीक है, तो यहां तक हमने बातों को समझ लिया। एक्सपीडिशन इसका पहला 1175 से शुरू होगा, 1175 एडी से, हाँ 1175 एडी से। तो पहला एक्सपीडिशन इसका मुल्तान का होगा, ये ध्यान रखिए, ये फर्स्ट आ जाता है कि पहला एक्सपीडिशन कौन सा था, तो मुल्तान पे था। और अंतिम एक्सपीडिशन पंजाब की एक जनजाति थी खोखर, उसके खिलाफ 1175 एडी में मुल्तान पे, 1206 एडी में खोखरों के खिलाफ, जो कि पंजाब की एक जनजाति या ट्राइब्स थी। और उसके बाद 1206 में ही दमयक में Mohammad Ghori की मृत्यु हो जाएगी। मैंने सारा लिखवा दिया था इसके बारे में, जो जनरल इंफॉर्मेशन है। जन्म 1149 एडी में कहां पे, अफगानिस्तान में, और डेथ 1206 एडी में दमयक पाकिस्तान में। ये पिछले वीडियो में मैंने लिखवा दिया था। ओरिजिनली ये तुर्क हैं, लेकिन अफगानिस्तान पे इनकी पकड़ है। ये तुर्क आक्रमण है, हम क्या कहते हैं, दूसरा तुर्क आक्रमण Mohammad Ghori का। ठीक है, तो यहां तक हमने समझ लिया। कई बार देखिए मैंने बताया कि संसबनी वंश से ओरिजिनली बिलोंग करता है, लेकिन कई बार जो अलाउद्दीन हसन है, कहा जाता है कि उसने गौर वंश की स्थापना कर दी, तो कई बार इसको गौर वंश भी लिख दिया जाता है। ठीक है, तो इतना समझिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मुल्तान और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए जरूरी है। अब अगर हम एक्सपीडिशन देखें तो इसके एक्सपीडिशन का ऑब्जेक्टिव देखिए, सबसे पहला जो मोहम्मद गजनवी का था, मैंने बताया था, उसका था कि यहां लूटपाट करना मेन था, साथ साथ इस्लाम का प्रचार करना भी था। ठीक है, इस्लाम का प्रचार करना भी था, धन और धन संपत्ति की लूट करना भी था। ठीक है, लेकिन सत्ता की स्थापना का मकसद उसका नहीं था महमूद गजनवी का। लेकिन इसका जो मेन मकसद है देखिए, सत्ता, मुस्लिम सत्ता की स्थापना या तुर्की सत्ता की स्थापना। वेल्थ तो था ही, धन तो है ही, पहले ही से पता था। मोहम्मद गजनवी ने बहुत लूटमार किया था, यहाँ पे लूटपाट किया था। इस्लाम का प्रचार, प्रोपेगेशन ऑफ इस्लाम, ये भी था। और प्रेस्टीज, इस्लामिक जगत में ये एक इसकी ग्लोरी बढ़ती, गौरव बढ़ता, तो ये भी कारण था। तो मुख्य जो है यहाँ पे सत्ता स्थापित करना भारत में, दोनों के पर्पस में, दोनों के ऑब्जेक्टिव में यही डिफरेंस था। महमूद गजनवी यहाँ लूटपाट करने के इरादे से आया था, जबकि Mohammad Ghori का इरादा सत्ता स्थापित करने का था, जो जिसमें वो कामयाब भी होता है, ठीक है। अब आगे देखिए, इस एक्सपीडिशन के बारे में अगर हम कहें तो Mohammad Ghori के एक्सपीडिशन के समय पॉलिटिकल कंडीशन क्या था, वैसे पता आपको चलता जाएगा जैसे जैसे मैं बात करूंगा, लेकिन फिर भी मैं एक बार बता देता हूं। देखिए, पॉलिटिकल कंडीशन ये था कि यहां पर मुल्तान में करमटियन मुस्लिम्स थे जो सिया संप्रदाय को मानते थे। हालांकि महमूद गजनवी ने मुल्तान को जीता था, लेकिन बाद में फिर करमटियंस ने यहाँ पे कब्जा कर लिया था, ठीक है। वैसे ही आप देखेंगे कि गुजरात में चालुक्य वंश का शासन था, यहाँ पे पाल वंश है बिहार बंगाल में, बाद में यहीं पे सेन वंश इसी समय आ जाएगा जब बख्तियार खिलजी आएगा, इसका एक जनरल है Mohammad Ghori का, तो वो सेन वंश के राजा लक्ष्मण राय को हराएगा, ठीक है। पॉलिटिकल कंडीशन ये था। पंजाब जो था, पंजाब का जो एरिया है आप समझ जाइए, उस समय भी वहां गजनी का शासन था, गजनी वंश का जो गजनावाइड रूल मोहम्मद गजनवी के समय से वहां गजनी का, हालांकि मोहम्मद गजनवी नहीं है लेकिन वो तो उसकी तो डेथ हो गई है 1030 एडी में, लेकिन फिर भी पंजाब पे गजनी साम्राज्य का ही रिप्रेजेंटेटिव खुसरो मलिक या खुसरो शाह के नाम से शासन कर रहा है। तो ये एक पॉलिटिकल कंडीशन था जिसपे हम आगे देखेंगे। और सबसे बड़ी बात, दिल्ली और अजमेर, देखिए राजस्थान का पार्ट है यहाँ अजमेर और यहीं पे दिल्ली, ठीक है। यहाँ पे चौहान या चाहमन वंश का शासन था, जिसका शासक Prithviraj chauhan तराइन के फर्स्ट बैटल में और सेकंड बैटल में Mohammad Ghori के साथ मुकाबला होगा, ठीक है। यहाँ पर चालुक्य हैं, यहाँ पे दिल्ली अजमेर में और दिल्ली में आप देखेंगे यहाँ पर तो शासन है चाहमान या चौहान वंश का। उसी तरह से आपको बुंदेलखंड में चंदेलाज हैं। तो इस तरह से पॉलिटिकल कंडीशन है, इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। अर्ली मेडिएवल फेज में कहाँ कहाँ राजपूत वंश था तो वो आप देख सकते हैं पहले भी, ठीक है। और यहाँ तो हम चर्चा करते ही रहेंगे। तो अब पहले एक्सपीडिशन से हम शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहला एक्सपीडिशन देखिए 1175 एडी में, यही मैंने बता दिया था कि मुल्तान पे होता है, ठीक है। और मुल्तान कहां पे है, देखिए ये मुल्तान वाला पार्ट है, ये मुल्तान वाला पार्ट है, ये नीचे वाला सिंध है, तो ये मुल्तान, इसके नीचे ये सिंध है पूरा, ठीक है। इधर जो राजस्थान गुजरात वाला पार्ट है तो इधर इस तरफ सिंध होता है, पाकिस्तान वाला जो आज का पाकिस्तान है। तो ये मुल्तान है। तो पहले मुल्तान पे जहां मैंने अभी अभी बताया पॉलिटिकल कंडीशन क्या था, करमठियन मुस्लिम्स थे जो सिया संप्रदाय को मानते थे। और यहां पर देखिए विक्ट्री होती है, जहां जहां विक्ट्री होती है वो मैंने लिख दिया है, ठीक है। और इसी साल 1175 में ही, 1175 एडी में ही उच्च, उच्च का मतलब अपर सिंध, ये जो देखिए सिंध है ना, ये सिंध, ये सिंध है, ये पूरा सिंध है, ये पूरा आप देखेंगे तो सिंध का पार्ट है, ठीक है ना, ये पूरा सिंध का पार्ट है। तो यहीं पर अपर सिंध जो है, अपर सिंध वाला पार्ट, तो अपर सिंध जो है ये अपर सिंध ये जीत लेगा, यहीं पे इसी को उच्च कहते थे, तो उच्च जीतेगा अपर सिंध। यहां पे देखिए कंफ्यूजन है, कई जगह पे ये लिखा रहता है कि यहाँ पे भट्टी राजपूत थे और कई जगह पे लिखा रहता है करामिता मुस्लिम्स थे, यानी मुस्लिम थे और राजपूत थे, तो ये कंफ्यूजन आता है। हालांकि ज्यादातर जगह पे आपको भट्टी राजपूत मिलेंगे, ठीक है। जो भी हो, उच्च और मुल्तान पे इसकी विजय होती है 1175 एडी में, ठीक है। ये बड़ी बात, यहां पे विक्ट्री मैंने लिख दिया है। उसके बाद सेकंड देखिए, यहां पर 11, ये तो सेकंड था, पहला दूसरा, अब आगे 1178 एडी में, 1178 एडी में यहीं पे मैंने बताया पॉलिटिकल कंडीशन, गुजरात वाले पार्ट में कौन है भाई, चालुक्य वंश है, हाँ, जिनकी राजधानी अनहिलवाड़ा है गुजरात में। और यहां पर भी देखिए एक लड़ाई होती है at the foot hills of Abu mountain, ठीक है। इसमें कहा जाता है भीम सेकंड या मूलराज सेकंड, ज्यादा जगह पे भीम सेकंड मिलेगा। कहा जाएगा कि भीम सेकंड यहां पे शासक थे, कई जगह पे कहा जाता था, कहा गया है, कई इतिहासकारों ने यह बताया कि भीम सेकंड और मूलराज सेकंड एक ही व्यक्ति हैं। कई जगह पे बताया गया है कि दोनों भाई हैं, और कई जगह पे भी बताया गया है कि मूलराज सेकंड शासक थे जो कि बाल्यावस्था में थे, इनका ये बचपन में थे अपने, ठीक है, शासन करने लायक नहीं थे, तो इनकी मां नायिका देवी ने सत्ता संभाल ली थी इनकी जगह, और नायिका देवी काफी बहादुरी से लड़ी थी। और यहां पर डिफीट होता है, देखिए यहां पर 1175 एडी में मुल्तान उच्च में जीतता है कौन, Mohammad Ghori. उसके बाद ये आपको यहां पर डिफीट होता है, ये पहला डिफीट है Mohammad Ghori का, फर्स्ट डिफीट आप कह सकते हैं। ये भी पूछ सकता है एग्जाम में, पहला तो पूछेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, पहला जो आक्रमण था या रेड था कहां पे था, तो मुल्तान पे था। ये फर्स्ट डिफीट है, फर्स्ट डिफीट भारत में, तो ये भी सवाल बन जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आप कर सकते हैं। फर्स्ट डिफीट, ये भी सवाल यहां से बन सकता है।
Most important. उसके बाद देखिए तीसरी बात, पंजाब। मैंने अभी अभी बताया कि गैजनावाइड रूल पंजाब से नहीं गया है। यही देखिए पंजाब का क्षेत्र है जिसमें आएगा कौन कौन सा क्षेत्र, यहां पे आ जाएगा आपको पंजाब के क्षेत्र में लाहौर आ जाएगा, सियालकोट आ जाएगा, भटिंडा आ जाएगा। तो देखिए यहां अभी गजनी का शासन गया नहीं है, मोहम्मद गजनवी का रिप्रेजेंटेटिव आपको, हालांकि मोहम्मद गजनवी जिंदा नहीं है लेकिन उसका जो रिप्रेजेंटेटिव है खुसरो मलिक, या इसका दूसरा नाम खुसरो शाह भी आता है, वो यहां पर है। तो पंजाब के क्षेत्र में देखिए 1179 एडी में सियालकोट जीत लेता है, जबकि लाहौर जीत लेगा 1186 एडी में, लाहौर जीत लेगा 1186 एडी में। अब यहां से समझिएगा, समझने वाली बात है, लाहौर जीतने के बाद पंजाब का ये जो क्षेत्र है, ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पे कौन शासक था, खुसरो मलिक या खुसरो शाह। अब देखिए यहां पर होगा क्या कि देखिए ये राजस्थान वाला पार्ट है, ये जो पार्ट है ये राजस्थान वाला पार्ट समझ लीजिएगा। उस समय हरियाणा नाम का तो कोई बात था नहीं, ये देखिए राजस्थान है, राजस्थान है, ठीक है। और ये जो है राजस्थान, देखिए यहाँ पे ये पंजाब है। अब जब पंजाब ये जीत लेगा और यहीं पे भटिंडा है, तो भटिंडा देखिए ये वाला जो पार्ट है, आज हरियाणा भी यहां से मिला होगा, यहाँ पे दिल्ली है, ये समझ लीजिएगा, ये भटिंडा है। यहाँ पर देखिए ये अगर मैं जाए, ये भटिंडा है एक तरह से पंजाब के क्षेत्र में भटिंडा, भारत का पंजाब है, इधर पाकिस्तान का पंजाब है, पाकिस्तान का पंजाब और भी बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो वेस्ट पंजाब है पाकिस्तान की तरफ है, ठीक है, ये यहाँ पे सियालकोट आपका ऊपर होगा, लाहौर नीचे होगा, ठीक है। उसके बाद भटिंडा, जो यहां पर भटिंडा है, जिसको उस समय तबर हिंद कहा जाता था, ध्यान रखिएगा। तो भटिंडा की विजय कर लेता है कौन, Mohammad Ghori, ये 1189 एडी में। अब यहां से क्या स्थिति होगी, जब भटिंडा जीत लेगा ये, तो यहां पर देखिए, यहीं पे देखिएगा कि यहीं पे दिल्ली है, समझ लीजिए ये राजस्थान का पार्ट है, राजस्थान का पार्ट है ये वाला जो, तो ये राजस्थान है, तो अजमेर है यहाँ पे। अजमेर में कौन शासन कर रहा है, चौहान या चाहमान वंश का, यहाँ पे Prithviraj chauhan है देखिए, और यहीं पे दिल्ली भी है। आप देखेंगे तो आज पंजाब के साथ हरियाणा भी लगा हुआ है, लेकिन उस समय हरियाणा नहीं था, हरियाणा तो 1966 में बना है, ठीक है ना। तो ये दिल्ली है यहीं पे, और यहीं पे अजमेर है, देखिए दिल्ली और अजमेर यहीं पे। तो जब ये वाला क्षेत्र है दिल्ली और अजमेर का, यहीं पे आसपास आप देखेंगे मैप में ये वाला क्षेत्र, यहां पे जब ये पहुंच जाते हैं तो सीधी सी बात है, कि दिल्ली और अजमेर वाले क्षेत्र में, ये वाले क्षेत्र में, और ये Prithviraj chauhan का क्षेत्र है। तो जब ये भटिंडा जीत लेगा, जिसको तबर हिंद कहा जाता था, याद रखिएगा तबर हिंद आज का भटिंडा 1189 में, तो ऑब्वियस है कि ये दिल्ली और अजमेर में शासक कौन है? Prithviraj chauhan, चाहमान या चौहान वंश का। इसको पृथ्वीराज तृतीय भी कहा जाता है, कई जगह पे पृथ्वीराज तृतीय या राय पिथौरा भी कहा जाएगा। इसको हम शॉर्ट में पीआरसी, Prithviraj chauhan यानी पृथ्वीराज थर्ड, सेकंड मतलब कई जगह दे देता है। Prithviraj chauhan कौन था? पृथ्वीराज का दूसरा नाम अगर पूछ देगा सेकंड या थर्ड, फोर्थ, ऐसे याद रखिए पृथ्वीराज थर्ड Prithviraj chauhan था। तो अब यहीं पे तराइन की पहली लड़ाई, तराइन फर्स्ट होगी। देखिए तराइन की पहली लड़ाई होती है तराइन फर्स्ट, तराइन फर्स्ट 1191 एडी में Mohammad Ghori और Prithviraj chauhan के बीच। तो देखिए Prithviraj chauhan यहां पे जीत जाएगा, ठीक है, Prithviraj chauhan यहां पे जीतता है। ये तराइन आज हरियाणा, थानेश्वर के पास हरियाणा में, उस समय हरियाणा नाम का कोई चीज नहीं था, ठीक है। तो तराइन का पहला बैटल 1191 एडी में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तराइन का पहला बैटल, तराइन का दूसरा बैटल और चंदावर की लड़ाई, इन तीनों पे आपको ज्यादा ध्यान देना है। तो यहाँ पीआरसी Prithviraj chauhan की जीत होती है, यानी गोरी यहाँ पे हारता है। देखिए यहाँ जहां लिखा है जीत होती है, विक्ट्री, फिर पहला डिफीट गुजरात में भीम सेकंड या मूलराज सेकंड के खिलाफ, फिर विक्ट्री होगी पूरे पंजाब की और फिर डिफीट हो जाएगी तराइन के पहले लड़ाई में। लेकिन अब यहां दो बातें निकल के आएंगी। देखिए मैंने यहां पे लिखता है पीआरसी की विक्ट्री होती है, जीत होती है, यहां पर देखिएगा, लेकिन कुछ मिस्टेक भी करता है। देखिए मिस्टेक भी करता है, ये राजपूतों के हार के कारण थे और तुर्कों की सफलता के कारण भी थे। मिस्टेक क्या करता है Prithviraj chauhan? पहला मोरालिटी, नैतिकता। नैतिकता क्या है? युद्ध के मैदान को इंजर्ड हो जाता है Mohammad Ghori और युद्ध का मैदान वो छोड़ के भागता है, ठीक है। तो Prithviraj chauhan ने ना ही उसका पीछा किया और नैतिकता के आधार पर, चूंकि भागते हुए शत्रु पे कहता है कि भाई अटैक नहीं करना चाहिए, ये हमारे नैतिकता का सवाल है कि हम किसी भागते हुए शत्रु पे हमला नहीं करेंगे, तो उसने हमला नहीं किया, तो Mohammad Ghori की जान इसमें बच जाती है, ठीक है। तो पहला मिस्टेक तो यहां था Prithviraj chauhan का। दूसरा मिस्टेक, इसने बाद में भी इग्नोर किया किस चीज को? नॉर्दर्न बॉर्डर को। देखिए ये चला भी जाता है वापस भाग के, तो जो नॉर्दर्न बॉर्डर है यहाँ पे नॉर्थ की तरफ जो सीमाएं हैं ना, इसको फिर भी नजरअंदाज करता है, वहां ना स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करता है, ना पंजाब में जो कहते हैं कि जो तुर्क, देखिए पंजाब की तो भी तो विक्ट्री हो जाती है ना, तो पंजाब में जो तुर्क हैं, ठीक है, जो Mohammad Ghori का शासन पंजाब में अब चल रहा है, हाँ, उसको भी वो खत्म करने की कोशिश नहीं करता कि पहले भाई इसको खत्म किया जाए, नहीं तो ये फिर खतरा हो सकता है इनके लिए। और वही होता है, Mohammad Ghori क्या करता है, बार बार गजनी लौटता है, बार बार गजनी लौटता है, फिर वापस आता है और फिर वो अटैक करता है। तो मोहम्मद गजनी तो लौट गया है, भाग के चला गया गजनी, लेकिन यहां पर तो इसके रिप्रेजेंटेटिव हैं इस पंजाब में, क्योंकि पंजाब को यह जीत चुका है, लेकिन इस नॉर्दर्न बॉर्डर को ना तो इसके डिफेंस को मजबूत करने की कोशिश करता है, ना ही इन क्षेत्रों को जीतने की कोशिश करता है Prithviraj chauhan. तो ये एक बड़ा मिस्टेक है, ठीक है ना। तो यहां हमने 4 एक्सपीडिशन को देख लिया, ठीक है। एक तो 1175 में मुल्तान और उच, फिर गुजरात अनहिलवाड़ा जो राजधानी है गुजरात को, वहां भीम सेकंड या मूलराज सेकंड को से हार जाता है। और ये बड़ी बात है, यहाँ पे आपसे यहाँ से सवाल बनेगा, मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा है, जरूर देखिए। और फिर पंजाब की विक्ट्री और फिर तराइन की पहली लड़ाई, यहाँ पे हार जाता है पहली लड़ाई में, लेकिन जब अगली लड़ाई होगी तो वहां पे Prithviraj chauhan हार जाएगा और यहाँ पे गोरी की जीत होगी, ठीक है। ये बहुत बड़ी घटना होगी भारतीय इतिहास की। तराइन के बैटल के बाद, फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन के बाद हम आगे सेकंड बैटल ऑफ तराइन और चंदावर की लड़ाई भी देखेंगे। उसके पहले आप लीजिए स्क्रीनशॉट। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और Mohammad Ghori के अदर एक्सपीडिशंस को देखते हैं। Let's move on and now we will talk about the second battle of Tarain, जो कि 1192 एडी में होता है। दूसरा बैटल तराइन का, दूसरा युद्ध तराइन का। पहला हमने देख लिया जिसमें Mohammad Ghori की हार होती है और इसमें क्या क्या मिस्टेक किए, इसके बाद जरूर इसमें Prithviraj chauhan की जीत होती है, लेकिन उसने कुछ मिस्टेक्स भी किए, इसकी चर्चा भी हमने कर ली। उसके बाद सेकंड बैटल ऑफ तराइन में हम आते हैं और जहां हम देखते हैं कि 1192 में ये लड़ाई होती है। तराइन जो आज का मॉडर्न हरियाणा है, वहीं ये क्षेत्र पड़ता है तराइन, ठीक है। और यहां पर क्या होता है, एक चीज आप नोट कर लीजिए पहले, देखिए कि यहां पर एक एंट्री गेट क्या है। जब Mohammad Ghori अपनी शुरुआत करेगा एक्सपीडिशंस की तो ये भारत में गोमल दर्रे से होकर आएगा। ये इंपॉर्टेंट है, पूछ देता है कई बार एग्जाम में, गोमल दर्रा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आप नोट कर लीजिएगा, गोमल दर्रे से होकर आएगा, जैसे कि खैबर दर्रे से आया था मोहम्मद गजनवी, Mahmud Ghaznavi, ठीक है। अब देखिए यहां पर हमने ये बताया कि सेकंड बैटल ऑफ तराइन जो होती है Mohammad Ghori और Prithviraj Chauhan, PRC stands for Prithviraj Chauhan, इसे आप पृथ्वीराज थर्ड भी कह सकते हैं, पृथ्वीराज तृतीय भी कह सकते हैं, ठीक है। इसमें डिफीट होती है और इसमें डेथ हो जाती है Prithviraj chauhan की। देखिए ये क्या होता है, हारता जरूर है, कौन, 1191 में Mohammad Ghori वापस जाता है गजनी, ठीक है, गजनी जाता है वापस, और फिर एक साल के बाद तैयारी करके आएगा और फिर यहाँ पे Prithviraj chauhan को हराएगा। देखिए यहाँ पर जो रीजंस थे हार के, आप समझ लीजिए। एक्चुअली Prithviraj chauhan को राजपूतों का साथ नहीं मिला था यहां पर, और खासकर कहते हैं कि Jaichand जो उस समय का बहुत ही महान शासक माना जाता था, ठीक है, ये गढ़वाल या गढ़वाल वंश का, देखिए कन्नौज में हुआ करता था, ये कन्नौज यहाँ पे है, यहीं पे ये भी पॉलिटिकल कंडीशन में आप लिखेंगे कि गढ़वाल वंश था कहाँ पे, कन्नौज और उसके आसपास के क्षेत्रों में, तो ये गढ़वाल वंश था। तो Jaichand जो था ये इसका समर्थन नहीं मिल पाया, देखिए Jaichand का भी नहीं मिल पाया और चालुक्य शासक गुजरात का, चालुक्य में जो गुजरात के शासक, सॉरी गुजरात में जो चालुक्य शासक थे उनका भी समर्थन नहीं मिल पाया, ठीक है, गुजरात में जो चालुक्य शासक थे उनका भी समर्थन Prithviraj chauhan को नहीं मिल पाया। लेकिन मुख्य रूप से देखा जाए तो Jaichand का युद्ध से अलग रहना, ठीक है, युद्ध से अलग रहना पहले तो Prithviraj chauhan के लिए घातक होगा और बाद में खुद Jaichand के लिए घातक होगा अगली लड़ाई में। आप देखिए Jaichand जो है, कहा जाता है कि Jaichand, पहली बात तो यह है कि दोनों में टसल चलता था Prithviraj chauhan और Jaichand में, क्योंकि Jaichand की बेटी से Prithviraj chauhan का प्रेम था और कहा जाता है कि उसने उसका अपहरण भी कर लिया था शादी के लिए, सहमति से, उसकी बेटी थी Jaichand की संयोजिता, हाँ, सहमति से उसका अपहरण भी कर लिया था, तो इस वजह से Jaichand नाराज रहा करता था, ठीक है ना, ये कहा जाता है। तो इस वजह से दोनों Prithviraj chauhan में और Jaichand में बनता नहीं था, ठीक है। Prithviraj chauhan जो कि अभी अभी मैंने बताया चाहमान या चौहान वंश का शासक था दिल्ली और अजमेर में, ठीक है। तो अब ये Jaichand का साथ नहीं मिलने से, जो कि उस समय का प्रतापी शासक माना जाता है, ऐसा कहा जाता है कि अगर Jaichand भी इस लड़ाई में साथ होता तो Prithviraj chauhan का हारना नामुमकिन था। तो एक तरह से देखा जाए, कहा जाता है कि Jaichand ने धोखा दिया और आज भी एक प्रतीक के रूप में किसी भी धोखेबाज के प्रतीक के रूप में Jaichand का नाम लिया जाता है। कहा जाता है ना, अरे वो तो Jaichand निकला, हाँ, अगर भारत को तो पहले जयचंदों से बचाना होगा, कहा जाता है। तो इसको प्रतीक के रूप में, किसी धोखेबाज के प्रतीक के रूप में इसको देखा जाता है, ठीक है, Jaichand को। तो Jaichand ने साथ नहीं दिया और जिस समय Prithviraj chauhan की हार हुई थी, ये जश्न मना रहा था, कहते हैं शराब पी रहा था ये, ठीक है, लेकिन इसको ये नहीं पता था कि यही जो Mohammad Ghori है ये वापस जाएगा और फिर 94 में आएगा इसके खिलाफ, और वहां पे चंदावर की लड़ाई होगी, जहां पे गोरी और Jaichand की जब लड़ाई होगी तो Jaichand यहाँ पे हार जाएगा। तो सबसे पहले यहां पर देखते हैं हम कि इस लड़ाई में कहा जाता है कि डेथ हो गई थी Prithviraj chauhan की, और यहीं से भारत में मुस्लिम सत्ता की जो या तुर्कों की सत्ता की जो स्थापना की बात है का रास्ता है, स्थापना का रास्ता है, वो क्लियर हो गया था। तो यहाँ देखिए Prithviraj chauhan के डेथ के बारे में there are so many theories about the death of the Prithviraj Chauhan. पहला देखिए मिनहाजुस सिराज जो कहता है, वो कहता है कि उसी समय कैप्चर कर लिया गया और उसको मौत की सजा दे दी गई, मिनहाजुस सिराज कहता है। एक हसन निजामी है, वो कहते हैं पीआरसी यानी Prithviraj chauhan के बारे में कि गोरी के वसल के रूप में, यानी गोरी के अधीन उसने रूल किया, वसल मतलब एक तरह से सामंत हो गया, उसने कुछ दिन तक रूल किया है अजमेर में, लेकिन बाद में ट्रीजन यानी कि he was found guilty of treason, मतलब विद्रोह, देशद्रोह आप कह सकते हैं, द्रोह का उस पर आरोप लगा, कहा जाता है कि उसने रिवोल्ट कर दिया बाद में, जिसकी वजह से उसको मौत की सजा दे दी गई। दूसरी बात थी, दूसरा ये थियरी है। तीसरी थियरी चंद बरदाई की है। चंद बरदाई जो कि कोर्ट पोएट था, दरबारी कवि था, किसका? Prithviraj chauhan का, और इसी ने लिखा है कौन सा? पृथ्वीराज रासो, इसी का लिखा हुआ है, पहले मैं बता चुका हूं, पृथ्वीराज रासो नोट कर लीजिएगा, चंद बरदाई ने लिखा था। तो इसने कहा कि जब लड़ाई खत्म होती है तो Prithviraj chauhan को, देखिए यहां पर मैंने क्या लिखा है, शब्द भेदी बाण से गजनी में गोरी की हत्या करता है, किसने, कौन? Prithviraj chauhan. बाद में इसी की वजह से Prithviraj chauhan को मौत की सजा दी जाती है। तो इसमें कहानी क्या है कि कहा जाता है कि जब इस लड़ाई में Prithviraj chauhan को कैद कर लिया जाता है और इसको गजनी ले जाया जाता है, कैद करके गजनी ले जाया जाता है। उसके पीछे पीछे चूंकि ये इसका दोस्त है चंद बरदाई, ये भी चला जाता है गजनी में, और वहां पर कहा जाता है कि इसकी आंखें निकाल ली जाती हैं, ये सब कहा जाता है, इसकी आंखें निकाल ली जाती हैं, हाँ, और कहा जाता है कि तुम सुल्तान के सामने झुको। तो ये कहता है Prithviraj chauhan कि भाई जब तक मतलब राजपूत जो है वो किसी के सामने झुकता नहीं, ऐसी बात कही जाती है। तो Prithviraj chauhan की आंखें निकाल ली जाती हैं। उसके बाद कहा जाता है कि चंद बरदाई और Prithviraj chauhan मिलके आपस में डिसाइड करते हैं कि किस तरह से मारा जाएगा इसको, Mohammad Ghori को। तो चंद बरदाई ये चला गया था साथ साथ, ये भी जब इसको कैद करके ले गया गया Prithviraj chauhan को, तो ये भी चला गया था गजनी, ऐसा कहा जाता है, ये कहानी है, ठीक है। तो उस समय क्या होता है कि ये Mohammad Ghori को बताता है कि पृथ्वीराज तो सिर्फ आवाज पे बाण चला सकता है, तो बड़ा उत्सुक हो गया देखने के लिए, कौन? Mohammad Ghori, और कहा कि भाई मैं तो देखना चाहता हूं कि किस तरह से वो आवाज पे बाण चलाता है। तो ऐसा हुआ था कि सुल्तान बैठा हुआ है, यानी कि Mohammad Ghori बैठा हुआ है, बगल में ये चंद बरदाई बैठा हुआ है और Prithviraj chauhan को लाया जाता है, ठीक है। और चूंकि बगल में ही बैठा हुआ है कौन, Mohammad Ghori, तो वो एक तरह से अपनी कविता के द्वारा, चूंकि पोएट है चंद बरदाई, तो कहा जाता है अपने कविता के द्वारा वो मेजरमेंट दे रहा है कि कितनी ऊंचाई पर कितनी दूरी पे बैठा हुआ है Mohammad Ghori. तो वो कविता बोलता है जैसे 4 बांस 24 गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूको रे चौहान, ठीक है, ता ऊपर सुल्तान है मत चूको रे चौहान, ये एक कविता सुनाता है, चूंकि पोएट है तो इस कविता में पूरी एक तरह से डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि कितनी दूरी पे, कितनी ऊंचाई पे बैठा हुआ है Mohammad Ghori. तो इस आवाज को सुन के, ठीक है, इस आवाज को सुनता है और घूम के Prithviraj chauhan, चूंकि उसकी आंखें नहीं है, Mohammad Ghori को मार देता है, ठीक है, तीर से निशाना लगाता है और मार देता है। तो ये कहा जाता है कि इस वजह से भी Mohammad Ghori को चूंकि मार दिया गया Prithviraj chauhan के द्वारा शब्दभेदी बाण चलाकर, तो इसको मौत की सजा दे दी जाती है। लेकिन कहा जाता है कि सबसे ज्यादा जो सही है हसन निजामी वाली बात को मानते हैं हिस्टोरियन, इतिहासकार, क्योंकि देखिए उस समय कॉइन पाए गए हैं, सिक्के पाए गए हैं, जिसमें एक तरफ Prithviraj chauhan PRC, Prithviraj chauhan और बुल, Prithviraj chauhan का नाम लिखा हुआ है बुल के साथ, बैल के साथ, और दूसरी तरफ घोड़े के साथ मोहम्मद बिन साम का नाम लिखा हुआ है। तो ये अंदाजा लगाया जाता है कि Prithviraj chauhan ने कुछ दिन Mohammad Ghori के अधीन एक वशल के रूप में, एक सामंत के रूप में, ठीक है, अजमेर में शासन किया था और बाद में उस पर ट्रीजन का आरोप लगा, द्रोह का आरोप लगा, राजद्रोह का, और उसको मौत की सजा दे दी गई। तो ये कहानियां हैं, ठीक है। अल्टीमेट आपको जो जानकारी रखनी है यही रखनी है कि इस सेकंड बैटल ऑफ तराइन में Prithviraj chauhan की डेथ हो जाती है, कारण राजपूतों का सहयोग नहीं मिला और खासकर Jaichand का नहीं मिला। अब देखिए Jaichand ने यहां धोखा दिया, इसको यह पता नहीं था कि आगे यही Mohammad Ghori आएगा और 1994 में चंदावर, ठीक है, उत्तर प्रदेश इटावा के पास, ठीक है, गोरी और Jaichand की लड़ाई होगी, जिसमें Jaichand हालांकि बहुत बहादुरी से लड़ा था, लेकिन Jaichand की आंख में एक तीर लग गया, उसके बाद इसकी मौत हो जाती है। तो कहा जाता है कि इसी के बाद अब जो पूरी शक्तियां थी, राजपूत शक्ति जो थी, Prithviraj chauhan एक बड़ी शक्ति था और Jaichand एक बड़ी शक्ति था, दोनों के खात्मे के बाद अब भारत में तुर्कों के लिए आसान हो गया कि भारत में वो सत्ता स्थापित कर सकेंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये तीन थियरी बस एक बार देख लेना है, ठीक है।
Jaichand, ये सब तो आप समझ ही गए, यहाँ पर कहानी समझ गए, बस सपोर्ट नहीं मिला था इन लोगों का, ठीक है, तो ये कहानी समझ ही गए। देखिए जो 1192 का सेकेंड बैटल of Tarain हुआ था, उसके बाद भारतीय क्षेत्रों का, जो भारत में जो भी क्षेत्र जीते गए थे इंडियन टेरिटरीज, उसकी जिम्मेदारी दे दी गई थी। इसका एक स्लेव था Mohammad Ghori का, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो जब ये चंदावर की लड़ाई के लिए आता है दोबारा, कौन? Mohammad Ghori, तो कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ ही ये लड़ाई होती है। कुतुबुद्दीन ऐबक, Mohammad Ghori और Jaichand, ठीक है, एक तरफ कुतुबुद्दीन ऐबक और Mohammad Ghori, चूंकि कुतुबुद्दीन ऐबक तो जो Mohammad Ghori है उसका रिप्रेजेंटेटिव है भारत में, और ये दोनों मिलके लड़ाई करते हैं किसके खिलाफ? Jaichand के खिलाफ, जिसमें Jaichand मारा जाता है। तो यहां भी विक्ट्री होती है। अब देखिए इस विक्ट्री के बाद 1994 के बाद हमने सारे एक्सपीडिशंस को देख लिया। अगर देखें तो दो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं इसके भारत में Mohammad Ghori के, एक तो कुतुबुद्दीन ऐबक और एक और जनरल है बख्तियार खिलजी, इख्तियारुद्दीन बख्तियार खिलजी पूरा नाम था इसका, तो ये भी जान लीजिए। तो ये अपना एक्सपीडिशन शुरू करते हैं Mohammad Ghori की तरफ से, इसके रिप्रेजेंटेटिव के रूप में भारत में। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो कंट्रोल करता है धीरे धीरे गंगा यमुना दो अब तक। देखिए ये गंगा नदी, ये यमुना नदी, तो इसके आसपास के जितने क्षेत्र हैं इस पे कंट्रोल कर लेता है। बुंदेलखंड, मेरठ, ठीक है, ग्वालियर भी है, ठीक है, तो बहुत सारे, खासकर नॉर्थ इंडिया पर अच्छा खासा कंट्रोल हो जाता है किसका? तुर्कों का। और दूसरा जनरल जो है बख्तियार खिलजी, ये बिहार और बंगाल यानी ईस्ट साइड में, इस तरफ बिहार और बंगाल में कंट्रोल करता है। और वहां पे क्या करता है बख्तियार खिलजी के बारे में कहा जाता है कि इसने नालंदा विश्वविद्यालय जो कि बिहार में था, विक्रमशिला विश्वविद्यालय बिहार में, और उदंतपुरी विश्वविद्यालय जो बंगाल में था, इन तीनों को बहुत नुकसान पहुंचाता है, नष्ट कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा कि नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय और उदंतपुरी विश्वविद्यालय को किसने डिस्ट्रॉय किया, तो बख्तियार खिलजी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल आपके लिए बनता है, ठीक है। बख्तियार खिलजी भी जो था, ये बख्तियार खिलजी ने बंगाल जीता था। देखिए यहां पर पहले पाल वंश था, बख्तियार खिलजी के समय यहां पर पालों को रिप्लेस कर देता है कौन? सेन वंश। तो बख्तियार खिलजी जो बंगाल जीतता है ना, तो यहां पे ये सेन वंश के शासक लक्ष्मण सेन को हराता है, ठीक है ना। सेन वंश के शासक लक्ष्मण सेन को ये हराएगा, ठीक है ना, और तब ये बंगाल को कंट्रोल करे, बंगाल के कुछ पार्ट को, पूरे बंगाल को नहीं। तो एक तरह से आपको जानकारी रहनी चाहिए। तो देखिए इधर नॉर्थ इंडिया में अच्छा खासा कंट्रोल इन लोगों ने कर लिया है, ठीक है। और आखिरी एक्सपीडिशन अगर देखा जाए तो मैं यहां पर इसको मिटा देता हूं, हाँ, क्योंकि हमारे पास स्पेस यहाँ पे नहीं है। और देखिए आखिरी एक्सपीडिशन इसका 1206 में Mohammad Ghori का, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, यहीं से देखिए बना देता हूं। ये आखिरी एक्सपीडिशन 1206 में खोखर जो है पंजाब में एक जनजाति है, खोखर ट्राइब्स है, तो 1206 में इनके खिलाफ होता है और बहुत कत्लेआम करता है Mohammad Ghori, ठीक है। Mohammad Ghori बहुत ज्यादा कत्लेआम करता है खोखरों के खिलाफ, अपने एक्सपीडिशन में बहुत सारे खोखरों को मार देता है। तो बाद में खोखर जाति द्वारा ही, कोई खोखर जाति का ही है जो कि ये पंजाब में है बेसिकली खोखर, ये पंजाब वाला जो क्षेत्र है, तो कहते हैं कि इसी की खोखर जाति का ही कोई था जिसने इसकी हत्या कर दी दमियक पाकिस्तान में, ये पाकिस्तान के क्षेत्र में, ठीक है। इसकी हत्या कर दी कब? 1206 में इसकी मृत्यु हो जाती है। तो यहां पर देखेंगे कि अपनी मृत्यु से पहले ही इसने जो भारत में नॉर्थ इंडिया, गंगा यमुना दोआब का जो क्षेत्र है और ये दिल्ली और उसके आसपास का क्षेत्र है जो महत्वपूर्ण पार्ट है, उसकी जिम्मेदारी इसने अपनी सबसे विश्वसनीय और सबसे प्यारे स्लेव यानी गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक को दिया था, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक इसका सबसे विश्वसनीय स्लेव था और इसने जितने भी इंडियन एक्सपीडिशन हुए उसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका इसी कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही निभाई थी। चंदावर की लड़ाई में भी ये साथ था कुतुबुद्दीन ऐबक। तो ये एक तरह से पहले आप स्लेव का मतलब वो मत समझिएगा गुलाम का मतलब कि बंधुआ मजदूर की तरह रखे नहीं। स्लेव उस समय तुर्की में क्या होता था, ये प्रचलन तुर्की से शुरू हुआ था कि गुलाम खरीदे जाते थे और उनको अच्छी ट्रेनिंग दी जाती थी, अच्छा खान पान होता था और उनको युद्ध के लिए तैयार किया जाता था, ठीक है। तो ये बातें होती थी, तो बहुत ख्याल रखा जाता था गुलामों का। तो बहुत ही विश्वसनीय और प्यारा गुलाम था किसका, स्लेव था Mohammad Ghori का। तो इसको भारत के जो महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं गंगा यमुना दोआब दिल्ली, ये सब क्षेत्र कुतुबुद्दीन ऐबक को दे दिए गए। उसके अलावा गजनी जो था वो ताजुद्दीन यल्दौज को दिया गया, जबकि सिंध और मुल्तान ये भी तो भारत में ही था, लेकिन दिल्ली और नॉर्थ इंडिया की तरह आज का जो नॉर्थ इंडिया है गंगा यमुना दोआब उतना महत्वपूर्ण नहीं था, फिर भी सिंध और मुल्तान का क्षेत्र नसरुद्दीन कबाचा को मिला, ठीक है। ये नसरुद्दीन कबाचा को दिया गया। और इस तरह से आप देखेंगे कि यही कुतुबुद्दीन ऐबक आगे चलकर भारत में 1206 एडी में ये कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 एडी में ये स्लेव डायनेस्टी की शुरुआत करेगा। स्लेव डायनेस्टी यानी कि गुलाम वंश की शुरुआत करेगा भारत में। और ये और यहीं से दिल्ली सल्तनत की भी शुरुआत हो जाएगी। यहीं से दिल्ली, डीएस लिख देता हूं मैं, डीएस, यहीं से देखिए दिल्ली सल्तनत की भी शुरुआत हो जाएगी। दिल्ली सल्तनत का मतलब, डीएस का मतलब दिल्ली सल्तनत, ठीक है, दिल्ली सल्तनत यहीं से शुरुआत हो जाएगी। स्लेव डायनेस्टी गुलाम वंश, क्योंकि ये गुलाम था, ठीक है, इस पे हम डिस्कशन आगे करेंगे, ठीक है। और यहां से क्या होगा, दिल्ली सल्तनत का पहला वंश गुलाम वंश के रूप में आप देखेंगे आगे, और यहीं से भारत में मुस्लिम शासन की शुरुआत हो जाएगी, भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना हो जाएगी, मुस्लिम रूल की शुरुआत हो जाएगी। अरब आए, मोहम्मद बिन कासिम का आक्रमण होता है 712 एडी में, अरबों का पहला आक्रमण, मुस्लिम शासन स्थापित नहीं हो पाता है। उसके बाद दूसरा आक्रमण मोहम्मद गजनवी का, यानी कि इसको हमने पहला तुर्क आक्रमण कहा, जो कि अफगानिस्तान से होता है, गजनी से लूट के चला जाता है, भारत में मुस्लिम सत्ता स्थापित नहीं हो पाती है। लेकिन दूसरा तुर्क आक्रमण जब होगा, ठीक है, सफल तुर्क आक्रमण जिसको कहेंगे, दूसरा सफल तुर्क आक्रमण Mohammad Ghori के रूप में, तब क्या होगा कि भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना हो जाएगी। स्लेव डायनेस्टी गुलाम वंश के रूप में, इसको आप ध्यान दीजिएगा, दिल्ली सल्तनत का पहला वंश गुलाम डायनेस्टी, ठीक है। तो गुलाम डायनेस्टी की स्थापना कौन करेगा, भारत में ही जो कुतुबुद्दीन ऐबक है, इसका स्लेव, जिसको जिम्मेदारी दी गई है महत्वपूर्ण भारतीय क्षेत्रों की, ये 1206 एडी में शुरुआत कर देगा दिल्ली सल्तनत की। दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो जाएगी गुलाम वंश के साथ। दिल्ली सल्तनत में कई वंश होंगे, पहला वंश स्लेव डायनेस्टी जिसकी स्थापना करेगा कुतुबुद्दीन ऐबक। उसके बाद दिल्ली सल्तनत में और भी वंश होंगे, स्लेव डायनेस्टी यानी गुलाम वंश के बाद खिलजी वंश, उसके बाद तुगलक वंश, उसके बाद सैयद वंश और अंतिम वंश लोधी वंश, और उसके बाद मुगल आ जाएंगे। तो ये अब हम आगे देखेंगे, यहां आप देख लीजिए कि आगे हम अब क्या पढ़ने वाले हैं। हमारा आगे जो होगा इसके बाद हम दिल्ली सल्तनत को देखेंगे, लेकिन उसके पहले एक वीडियो और है जहां पे हम चर्चा करेंगे कि तुर्कों की जीत के कारण क्या थे, हमारी कमियां क्या रही, उसमें हम अलग अलग सेगमेंट में देखेंगे। देखिए यहां तो मैंने बताया ही है कि क्यों राजपूत जो थे, राजपूत यूनाइटेड नहीं थे, Jaichand ने साथ नहीं दिया, ठीक है, Prithviraj chauhan ने कुछ गलतियां की, हाँ, नैतिकता को अधिक महत्व दिया, ये सब रीजन हम देख चुके हैं। फिर भी हम एक अलग तरीके से एक ऑर्गेनाइज्ड वे में हम हार भारतीयों के हार के कारणों को देखेंगे कि पॉलिटिकल रीजन क्या था, उसका जो है सैनिक कारण क्या थे, ठीक है, इन सबको हम अलग अलग <clears throat> segment में देखेंगे, ठीक है। तो इससे हम हमारा जो है जो कॉन्सेप्ट जो है और बेहतर बन सकेगा, ठीक है। तो यहां पर देखिए हमने तराइन देख लिया था, तराइन को भी आप इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैंने लगा दिया, ग्रीन से लगा दिया यहाँ पर देखिए। तो ये दोनों तराइन की लड़ाई, चंदावर की लड़ाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस पे आप ध्यान देंगे और बाकी इन सब चीजों को भी देखेंगे। आप एक बार ले ले स्क्रीनशॉट। चलिए, तो अगले वीडियो में हम तुर्कों की जीत और भारतीयों के हार के कारणों की समीक्षा करेंगे। So this is the end of the video. Do like, share and subscribe. Take care, keep smiling. जय हिंद।